हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में और आज हम शुरू कर रहे हैं trikaaladev की एक बेहतरीन कॉमिक्स। इसका नाम है trikaaladev aur raktaasur। इसका पहला पेज आप देख सकते हैं दोस्तों। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें ताकि नए नए अपडेट आप तक पहुंच सकें। चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। पृथ्वी पर ही कहीं दुनिया के नज़रों से ओझल स्थित है माया नगरी, जिसका सम्राट है मायाराज रक्तासुर। रक्तासुर का केवल एक ही शौक है, प्रतिदिन मानव रक्त में स्नान करना। इस कार्य के लिए अपने महल के पृष्ठभाग में बना रखा है उसने रक्त सरोवर, जो हमेशा मानव रक्त से लबालब भरा रहता है। बस अब सिर्फ तीन माह और रक्त स्नान करना है, उसके बाद हा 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 हा, उसके बाद क्या होगा यह राज केवल रक्तासुर ही जानता है। लेकिन आज एक अनोखा दृश्य का सामना करना पड़ा रक्तासुर को। हैं, रक्त सरोवर का रक्त कहाँ गायब हो गया? कल तक तो यह मानव रक्त से लबालब भरा था। उलझे हुए मस्तिष्क के साथ वापस महल की ओर लौट पड़ा वह। खैर, अब सबसे पहले मुझे आज के स्नान के लिए मानव रक्त चाहिए। उसके आदेश पर मायानगरी के खूंखार दैत्य चल पड़े पृथ्वी की ओर। आज पूरे तीन वर्ष बाद रक्तासुर ने हमें हमारा मनपसंद कार्य सौंपा है। हम जी भर के हंगामा मचाएंगे आज पृथ्वी पर। उधर पृथ्वी पर विलासनगर का राजमहल दुल्हन की तरह सजा हुआ था। कारण था विलासनगर की राजकुमारी सूर्य किरण का विवाह। पी पी तू तू, बारात आ रही है। बा, बाजों की आवाज़ सुनकर उठ खड़ी हुई सूर्य किरण की सहेलियां। बारात आ गई, चलो दूल्हे को देखने चलते हैं। आओ सूर्या, तुम भी तो चल तो देख लो तुम्हारा होने वाला वे दूल्हे के भेष में कैसा लग रहा है। चल हट शरारती कहीं की। ठीक है भाई, तुम्हारी मर्जी, मैं तो चली। लेकिन बाहर का दृश्य देखते ही चित्रलेखा के मुंह से चीख उबल पड़ी थी। नहीं आई खचाक, मानव रक्त चाहिए हमें, खचाक आई। नेत्र रक्त रक्तिम होते चले गए चित्रलेखा के। दुष्ट, मानव रक्त नहीं, मौत मिलेगी तुम सबको। धड़ाक। ओ दैत्य की तलवार हवा में ही लपकी चित्रलेखा ने और एक भरपूर वार कर दिया। खचाक। लेकिन परिणाम देख उसकी आंखें हैरत से खुली रह गई। उफ, यह दैत्य तो मा, मायावी लगते हैं। अपना पात्र गिरते देख किसी बच्चे की भांति फूट फूट कर रो पड़ा था मरकटासुर। बूह, सारा रक्त गिरा दिया। अब सम्राट रक्तासुर पीठ तीन दिन तक मेरी मेरी जमकर पिटाई करेंगे और यह सब तेरी वजह से हुआ है, मैं तुझे जीवित नहीं छोड़ूंगा। मुसीबत की इस घड़ी में चित्रलेखा को एक ही सहारा याद आया, भैया trikaaladev, जिसे पुकार रही है मूर्ख लड़की, तुझे बचाने यहाँ कोई नहीं आएगा। trikaaladev तक पहुंच चुकी थी चित्रलेखा की पुकार, किंतु इस वक्त वह समुद्री तूफान में नष्ट हो चुके एक जलयान के मौत से जूझते यात्रियों का जीवन बचाने में व्यस्त था।
उफ, चित्रलेखा की जान खतरे में है, मुझे जल्दी ही वहाँ जाना होगा। बचाओ बचाओ। थिम्पू, चित्रलेखा के प्राण खतरे में है, समझ में नहीं आता इन लोगों को छोड़कर वहाँ कैसे जाऊँ। चिंता मत करो मित्र, इन सबको मैं बचाता हूँ। अगले ही पल रूप परिवर्तन होने लगा थिम्पू का। आओ मित्र, फ़ौरन सवार हो जाओ मुझ पर, चढ़ो चढ़ो। सभी यात्रियों को सुरक्षित देख त्रिकालदेव विद्युत गति से उड़ चला वहाँ से। मैं आ रहा हूँ बहन। और जल्दी ही प्रकट हुआ विलासनगर में। रुक जाओ दुष्टो, आई खचा। ओह त्रिकालदेव भैया। हूँ, रुक जाओ तो ऐसे कह रहा है जैसे केवल तेरे ही रक्त से ही भर जाएगा रक्त सरोवर। त्रिकालदेव का हाथ तेज़ी से घुमा। मेरे रक्त से रक्त सरोवर भरे या ना भरे, लेकिन तुम दुष्टों के रक्त से यह धरती ज़रूर लाल कर दूँगा मैं। साईं हैरान रह गया त्रिकालदेव अपना वार विफल जाते देख। हैं विचित्र विचित्र से अंदाज में भावे मटकाते मट, मरकटासुर ने त्रिकालदेव, एक मौका एक मौका वार करने का मैंने तुझे दिया, एक मौका अब तू दे मुझे। दुष्ट, अभी तेरी बोलती पर ढक्कन लगाता हूँ। टना, बुरी बात, असहयोग की भावना दुश्मनी को जन्म देती है और मेरे दुश्मनों को जीवित नहीं छोड़ेगा मेरा जुड़वा भाई मायावी हुल, हुलुल्ला। वाह हुलुल्ला, कमाल कर दिया तूने। खचाक, ओ अब तेरे कस बल ढीले कर देगा मेरी यह ठोकर। उफ। राजकुमारी चित्रलेखा ने झपट लिया पास खड़े सैनिक के उसका धनुष बाण। इन मायावियों को मैं मार तो नहीं सकती, पर और खून बहाने से ज़रूर रोक सकती हूँ। तीरों की वर्षा सी कर दी चित्रलेखा ने। आई, यह मेरी तलवार एक की जगह दो कैसे हो गई? मरकटे, कहीं तूने भाँग तो नहीं खाई हुई है? तलवार दो नहीं हुई बल्कि टूट गई है और तुझे, अरे रे, मेरी भी टूट गई। हड़कंप मचा गया मायावी दैत्यों में। निहत्थे दैत्य एक दूसरे का मुँह देखने लगे। अब क्या होगा मरकटा? तलवार नहीं तो क्या हुआ, चुटकी काटने से भी इन मानवों का कुछ ना कुछ खून तो निकलेगा ही। उई माँ। हैरान रह गया रक्तासुर चित्रलेखा का यह कारनामा देखकर। हैं, एक लड़की ने मेरे मायावी सेवकों को विवश कर दिया। बहुत खूब, बहुत खूब। रक्तासुर बहादुरों की कदर करता है, खासकर सुंदर बहादुर स्त्रियों स्त्रियों तो रक्तासुर को बहुत पसंद, बहुत ही अच्छी लगती है। अट्टहासा लगा उठा रक्तासुर। हा हा हा, अब यही सुंदरी मेरे रक्त सरोवर के लिए रक्त भी लाएगी और मेरी रक्तासुरनी भी बनेगी और इस काम में मैं उसकी मदद करेगी मेरी मायावी शक्तियाँ। हा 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 हा। उधर मौत बनकर खड़ा हो चुका था त्रिकाल देव दैत्यों के सामने। दुष्ट निर्दोष इंसानों के खून की एक एक बूंद का हिसाब चुकाना होगा तुम्हें। अगले ही पल प्रकट हुआ अग्निहास कड़ड़, जो मौत बनाता चला गया दैत्यों कोई, दैत्यों की। ठीक इसी पल आ टकराया रक्तासुर द्वारा भेजी गए प्रकाश पुंज चित्रलेखा के मस्तिष्क से किसी हिंसक जानवर के से अंदाज में गुर्राती हुई त्रिकालदेव पर टूट पड़ी वो। रुक जा मूर्ख, तड़ाक, उफ, हैं। हैरान रह गया त्रिकालदेव चित्रलेखा की इस बदले हुए रूप को देखकर। बहन चित्रलेखा, यह तुम क्या कर रही हो? तड़ाक, उफ। चित्रलेखा नहीं, अपनी मौत समझ मुझे। अगले ही पल हाथ ऊपर उठाकर चीख उठी त्रिका चित्रलेखा, जय रक्तासुर। और तो अपनी पलकें तक झपकाना भूल गया त्रिकालदेव। अब क्या करना चाहती है यह? हा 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 हा। चित्रलेखा ने अपनी मायावी की चित्रलेखा ने मायावी दैत्यों की ओर उछाल दी हाथ हाथों में प्रकट हुई तलवारें। लो आपस में बांट लो यह तलवारें और टूट पड़ो मानवों पर। आई यह उल्टी गंगा कैसे बही? जरूर यह मेरे सुंदर रूप पर मर मिटी है, तभी तो मदद कर रही है हमारी। फिर तो जैसे हद हद ही हो गई। हमें जल्दी ही रक्तासुर के स्नान के लिए रक्त पहुंचाना है। खचाक, आई, रुक जाओ चित्रलेखा, कहीं पागल तो नहीं हो गई हो तुम? टनाक, हैं, पागल मैं नहीं तुम हो गए हो, तभी तो मरने के लिए बीच में आ गए हो। उफ, लगता है इसका दिमाग अपने वश में नहीं है। मैं इस पर आक्रमण नहीं कर सकता, और यह है कि मुझे दम भी नहीं लेने दे रही है। साय। उधर दैत्य पूरी तरह मनमानी करने पर जुट जुटे हुए थे। वाह, अब तो मेरी गागर ऊपर तक भर गई। गागर तो अब तक मेरी भी भर जाती हलूला, मगर गलती से मैंने शायद इसे उल्टा करके रख दिया है, तभी तो रक्त गागर के बेंदे से टकराकर बाहर बह रहा है। फिर यह लो, अब मैंने अपनी उल्टी गागर सीधी करी। अरे रे, यह क्या? उफ, यह क्या किया मूर्ख, अपनी भरी गागर उलट दी, सारा खून बर्बाद हो गया। अबे तो तेरे पेट में क्यों दर्द हो रहा है? कौन सा तेरे चाचा का खून था इस गागर में? उफ, कौन समझा इस नशेड़ी को। जल्दी ही खून भरी गागरें मायावी ढंग से ऊपर उठने लगी। सर सर, हा हा, जल्दी ही फिर से भर जाएगा रक्त सरोवर। आंखें चमक उठी रक्तासुर की। मौत त्रिकालदेव के सिर पर पहुंच चुकी थी। ही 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 ही, मरने के लिए तैयार हो जाओ त्रिकालदेव। एक पल के लिए उत्पात मचाते दैत्यों की ओर से और देखा त्रिकालदेव ने। उफ, इन बेगुनाहों को बचाने के लिए मुझे जल्दी से जल्दी चित्रलेखा से छुटकारा पाना होगा, चाहे इसके लिए मुझे इसकी जान ही क्यों ना लेनी पड़े। तभी ठाक, मेरे होते तुम्हें चित्रलेखा के खून से हाथ रंगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। थिम्पू तुम? हाँ मित्र, अब जुट जाओ इन दुष्टों की गर्दन कलम करने में। चिंता मत करो, अब इनमें से एक भी दुष्ट अपना शीश बचाकर नहीं जा, जा पाएगा। अगले ही पल गरज उठा त्रिकालदेव, जय अग्निदेव।
खचाक आई। अब भला दैत्य कैसे अपना सिर बचाए रख सकते थे? दुष्ट, अब देखता हूँ कैसे बचोगे तुम। आ समाई थी अग्नि देवता की समस्त शक्तियाँ दिव्यास्त्र में। साय, खचाक खचाक। अरे अरे, मानो जान बचाकर भागने का एक मौका तो दे दे मुझे। खत्म हुए दुष्ट। लेकिन यह दैत्य अचानक पृथ्वी पर आए कहाँ से? यह तुम्हें हम बताते हैं पुत्र। इंद्रदेव, प्रणाम भगवान, प्रणाम स्वीकार कीजिए देव। यशस्वी भव। बस। देव, क्या आप सचमुच इन देव, इन दैत्यों के विषय में जानते हैं? हाँ वस्त, हमारी ही गलती से पृथ्वी लोक पर इन दैत्यों का कहर बरसा है। इन दैत्यों का स्वामी माया नगरी का मायावी सम्राट रक्तासुर मायावी दैत्य है वो, जो पिछले निन्यानवे वर्षों और नौ माह से लगातार मानव रक्त में स्नान कर रहा है। यदि उसने तीन माह और मानव रक्त में स्नान कर लिया तो वह सदा के लिए अमर होकर पूरे ब्रह्मांड के लिए खतरा बन जाएगा। इसी बात से चिंतित होकर एक दिन महादेव ने हमें अपने पास बुलाया। देव, आपने मुझे याद किया? हाँ देवराज इंद्र। तब महादेव ने हमें रक्तासुर के विषय में बताया और बोले, अब तुम्हारी रक्तासुर का, अब तुम ही रक्तासुर का व्रत भंग करने का उपाय करो। ठीक है महादेव, मैं अभी माया नगरी जाकर उसका रक्त सरोवर सुखा देता हूँ। नहीं देवराज इंद्र, माया नगरी में देवताओं का प्रवेश वर्जित है। वहाँ प्रवेश करते ही तुम जलकर भस्म हो जाओगे तो फिर कोई और रास्ता ढूंढना होगा मुझे। कुछ देर सोचने के बाद दूसरा रास्ता भी मुझे सूझ गया। जोक, मानव रक्त प्रेमी जोक जोंक। फिर मेरे मंत्र पढ़ते ही पृथ्वी के एक गंदे तालाब की एक जोंक वहाँ प्रकट हुई। जोंक, तुझे मायावी नगरी के रक्त सरोवर से सारा रक्त पीना है। मानव रक्त, वाह भगवान, क्या पसंदीदा कार्य सौंपा है आपने मुझे। मैंने मंत्र बल से जोंक को अति सूक्ष्म रूप में माया नगरी के रक्त सरोवर तक पहुँचा दिया। वह मानव रक्त से लबालब भरा रक्त सरोवर। जल्दी ही रक्त सरोवर, जल्दी ही रक्त सरोवर खाली कर दिया जोंक ने। लो, खाली हो गया नासपीटे रक्तासुर का रक्त सरोवर। फिर मंत्र बल से मैंने जोंक को पुनर्वापस पृथ्वी पर भेज दिया। छपाक, उफ, आ गई फिर से मैं इसी गंदे पानी के तालाब में। अपने उद्देश्य में सफल हो मैं महादेव के पास पहुँचा और उन्हें पूरी बात बताई। मेरी बात सुनकर गंभीर हो गए वे। यह तुमने ठीक नहीं किया। रक्तासुर रक्त के लिए अब पृथ्वी पृथ्वी मानवों पर मौत बनकर टूट पड़ेगा। चिंता मत कीजिए प्रभु, trikaaladev के रहते वह पृथ्वी पर कुछ नहीं कर सकेगा। हम्म, मेरी बात, मेरी इस बात से उन्हें चिंतित कर दिया था, लेकिन हमें मालूम ना था कि रक्तासुर इतना चालाक निकलेगा और तुम्हें इस तरह विवश कर देगा।
उधर देवराज इंद्र की बात का एक एक शब्द सुन चुके रक्तासुर की आँखों में रक्त छलकने लगा था। इंद्र, बहुत बड़ी भूल की है तूने रक्तासुर से पंगा लेकर। अब रक्तासुर त्रिकालदेव को तेरे ही हाथों से मरवाएगा। रक्तासुर ने अपना माया जाल फेंका। त्रिकाल देव बहुत प्यार करता है ना तू मेरी होने वाली रक्तासुरनी से? हा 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 हा। अरे चित्रलेखा कहाँ गई? बहन चित्रलेखा अदृश्य होती चली गई चित्रलेखा उस मायावी धुएँ में फंसकर। हैं? तभी वहाँ प्रकट हुआ रक्तासुर। हा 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 हा। देवराज इंद्र, अगर चित्रलेखा की जान बचाना चाहते हो तो अपने हाथों trikaaladev और थिम्पू की हत्या करनी होगी तुम्हें। हे भगवान, किस दुनिया किस दुविधा में फंसा दिया आपने, अब मैं क्या करूँ? दुविधा में फंसे थे देवराज इंद्र, उन्हें दुविधा से निकाला त्रिकालदेव ने। भगवान, आप मेरे प्राण लेकर चित्रलेखा का जीवन बचा लीजिए। उसकी राखी का कर्ज अदा करना है हमें। उसकी रक्षा के लिए हम सह, सहस्त्र मृत्यु को गले लगाने के लिए तैयार हैं। उफ, क्या मैं इनकी इनकी हत्या कर पाऊँगा? तभी लो देवराज इंद्र, सोच विचार का भयंकर परिणाम। कटा हुआ पंजा, यह तो किसी स्त्री का पंजा है। सटा विसला हो उठा रक्तासुर का सवर। हाँ, यह चित्रलेखा के हाथ का पंजा है और जैसे जैसे आप देर करोगे मैं चित्रलेखा के बाकी अंगों भी आप लोगों को भेंट करता रहूँगा। दु, दुष्ट, जीवित नहीं छोड़ूँगा मैं तुझे। हा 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 साए चिट चिट चिट। हाँ मूर्ख, मेरे प्रतिबिंब पर तुम्हारे प्रहारों का भला क्या असर होगा? शैतान, प्रतिबिंब। और तुम और मुझ तक पहुँचने के लिए तुम्हें सौ जन्म लेने होंगे। देवराज इंद्र, अब मैं तुम्हारा हुजूर में पेश करने जा रहा हूँ चित्रलेखा की आँखें। नहीं, रुक जा रक्तासुर, जैसा तू कहेगा वैसा ही करूँगा मैं। अगले ही पल, ओम, मुझे माफ कर देना बच्चों, सी तक नहीं निकली उन जियो वालों के ओठों से, और शहीद हो गए इंसानियत की राह पर। आत्मगिलीन से झुके जा रहे सिरों को बड़ी मुश्किल से ऊपर उठा सका देवराज इंद्र। रक्तासुर, अब तो चित्रलेखा को छोड़ दो। जरूर देवराज, जरूर, शादी के बाद हम दोनों तुम्हें आशीर्वाद लेने जरूर आएँगे। दुष्ट धोखेबाज। इसी के साथ वहाँ से गायब हो गया था रक्तासुर का प्रतिबिंब। विवश देवराज इंद्र सिर झुकाए वहाँ से एक और चल दिया। उधर रक्तासुर ने पृथ्वी की ओर रवाना किया कुछ और मायावी दैत्य। जाओ, अब पृथ्वी पर तुम्हें रोकने वाला कोई नहीं है। हा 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 हा। तत्पश्चात वहाँ वहाँ पहुँचा रक्त सरोवर। इतने कम रक्त में स्नान का मजा तो नहीं आएगा, पर मजबूरी है, स्नान करना टाला भी तो नहीं जा सकता। अगले ही पल उसने रक्त सरोवर में छलांग लगाई। हा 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 हा। तभी पलक झपक झपकने की सी देरी में हुआ एक चमत्कार और रक्तासुर के मुँह से निकली एक जोरदार चीख। धड़ाम, आई है, कहाँ गया रक्त सरोवर का सारा रक्त?
रक्त सरोवर का सारा रक्त दिव्यास्त्र ने सोख लिया है रक्तासुर। तो तू मरा नहीं त्रिकालदेव? फुफकार उठा रक्तासुर। इसका मतलब इंद्र ने मुझे धोखा दिया? क्यों धोखा देना क्या तुझे ही आता है? इंद्र, खून के आँसू रोएगा तू। ओह। trikaaladev ने raktaasur को लात घूसों पर रख लिया। देवराज ने तुम्हें धोखा देने के लिए ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया था। उफ ठाक उफ ठाक, ओह तभी तड़ाक, उफ, आँखें चमक उठी raktaasur की। यह दिव्यास्त्र ही trikaaladev की शक्ति का मुख्य स्रोत है। उफ, trikaaladev के दिव्यास्त्र की ओर लपका raktaasur, लेकिन जैसे ही उसने दिव्यास्त्र उठाना चाहा, trikaaladev ने हवा में ही लपक लिया अपना दिव्यास्त्र। यह लो मित्र, धन्यवाद मित्र। हा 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 हा, मुझे मारना तुम बच्चों के वश में नहीं है trikaaladev. और अब जब तुम मेरी माया नगरी में आ गए हो तो कुछ मेरी भी माया देख लो। साए टन टन टनाक, उफ खचाक, बचते बचते चोट खा गया trikaaladev। मायावी, अभी तेरी माया नष्ट करता हूँ मैं। हा हा, तू भी आजा बच्चे। उफ, बाल बाल बच्चा। हा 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 हा। उधर पृथ्वी पर रक्त रक्त लेने आए मायावी दैत्यों का विनाश कर रहे थे देवराज इंद्र। दुष्ट खचाक आ दुष्ट, अब यह पात्र तुम्हारे ही खून से भरकर जाएँगे माया नगरी। खचाक खचाक, एक एक करके सारे मायावी दैत्य काल के गाल में समाते जा रहे थे। उधर raktaasur की माया से परेशान हो हा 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 खचाक बौ, जय अग्निदेव, चीख उठा trikaaladev, जय अग्निदेव, कर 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 कर, फिर बौ खचाक, ले दुष्ट खचाक। लेकिन अगले ही पल मारे हैरत के आँखें फट पड़ी उसकी। हा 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 हा। हैं, अग्निदेवता की समस्त शक्तियाँ मिलकर भी असफल रही raktaasur की हत्या करने में। उन, उसका हाथ पुनर् उठा और खचा, लेकिन परिणाम फिर वही। हा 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 हा। उफ, ऐसे तो पहले कभी नहीं हुआ था। raktaasur को कोई नहीं मार सकता, स्वयं भगवान भी नहीं, वह अजय है। हा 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 हा। तभी वहाँ गूंज उठा देवराज इंद्र की आवाज। trikaaladev, raktaasur को वरदान है कि उसे माया नगरी में कोई नहीं मार सकता। और थिम्पू इस दुष्ट को इस मा, माया नगरी से में से बाहर निकालता हूँ। अब raktaasur को अपनी माया नगरी से बाहर निकलना ही होगा। वाह trikaaladev, मैं मैं मान गया तुम्हारी बुद्धि को। अग्निहस्त के एक ही वार ने ध्वस्त कर दिया माया नगरी को। धू धू। trikaaladev, मैं जीवित नहीं छोड़ूँगा तुझे। वह बाहर निकल गया trikaaladev। बादलों की तरह गरजता हुआ raktaasur माया नगरी से बाहर निकला। निकट पहुँचते ही उसने अपनी विचित्र तलवार से trikaaladev पर वार करना चाहा, लेकिन तभी कर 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 कर, बस raktaasur, बहुत हो चुका तेरी माया।
trikaaladev का हाथ ऊपर उठा, अब मरने के लिए तैयार हो जा। उफ नहीं, मौत को अपने निकट देख कांप उठा raktaasur। लेकिन इससे पहले कि मौत raktaasur का मुकद्दर बन जाती, अरे रे, समाता चला गया raktaasur उस भयानक पक्षी के मुंह में। यह यह मैं कहाँ फंस गया, फंसा। फिर वह भयानक प्राणी सबको हैरान छोड़ वहां से गायब हो गया। कौन था वह भयानक प्राणी? raktaasur को लेकर कहाँ चला गया वो? पता नहीं। थोड़ी देर बाद, कुछ भी हो, raktaasur का बच निकलना अच्छा नहीं हुआ, लेकिन अब किया भी क्या जा सकता है। चित्रलेखा को वापस विलासनगर पहुंचा पहुंचा कैलाश नगर की ओर रवाना हो गया trikaaladev और थिम्पू। विदा बहन, विदा भैया, विदा। और यहाँ से कोसों दूर। trikaaladev, तू चैन की सांस, चैन की एक सांस भी ना ले सकेगा और तेरी मौत बनकर पहुंचेंगे हम दो शैतान। हा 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 हा। पाठ को दूसरों को मुसीबत से बचाने वाला trikaaladev खुद गहरी मुसीबत में फंसने जा रहा है। कब और कैसे, जानने के लिए इंतजार कीजिए दो शैतानों का, जिसकी भयानक चालों ने पृथ्वी पर तैयार कर दी trikaaladev और थिम्पू के लिए शैतानों की टोली। चलिए दोस्तों, ये कॉमिक्स ये कहानी यहाँ समाप्त करते हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, ताकि हम आपके लिए इसी तरह अच्छी अच्छी कॉमिक्स लाते रहें और आपको तुरंत पता चलते रहें। चलिए, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, और चलिए मिलते हैं फिर किसी अच्छे से कॉमिक्स के अच्छे से भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद, विदा।